जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study Blaster पर और मेरा नाम है दिनेश आर्य। उम्मीद करते हैं कि आपकी रेलवे ग्रुप डी की तैयारी बहुत ही अच्छे तरीके से चल रही होगी। रेलवे ग्रुप डी की तैयारी में ही काफ़ी सारा कंफ्यूजन यहाँ पर बन रखा है सभी स्टूडेंट्स के मन में कि आखिर रेलवे ग्रुप डी का जो एग्जाम शेड्यूल है वो यहाँ पर कब तक जारी होगा और सीसीए कोर्ट केस की जो सुनवाई होनी थी, जो यहाँ पर कोर्ट केस जो पेंडिंग पड़ा हुआ था, उसका यहाँ पर आखिर मामला कहाँ तक पहुँचा है, पूरा प्रूफ के साथ ऑफिशियल प्रूफ मैं आपको दिखाऊंगा वीडियो में, तो इसीलिए वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा। वीडियो पर चलने से पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि अगर आप चैनल पर आज पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ पर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम हमेशा आपको सच्चाई से रूबरू करवाते हैं, लेकिन फिर भी लोग जो है हमें हमेशा गलत कमेंट्स करते हैं, गलत चीज़ें हमारे बारे में बोलते हैं। जैसा कि मैं देखिए पिछले काफ़ी टाइम से आपको हर एक चीज़, हर एक अपडेट यहाँ पर ऑफिशियल देता हूँ और हर एक अपडेट और जो भी चीज़ें मैंने आज तक बताई हैं वो सारी चीज़ें एग्जैक्ट सही हुई हैं। और पिछले हफ्ते भी जब यहाँ पर सीसीए के कोर्ट केस की बात यहाँ आई थी तो सबसे पहले वीडियो हम ही आपके लिए लेकर आए थे और अगले दिन ही यहाँ पर रेलवे की तरफ से नोटिस भी जारी हो गया था। और वही चीज़ मैं आज भी आपके लिए ऑफिशियल चीज़ लेकर आया हूं, तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। अब यहाँ पर ये देख लीजिए, आपका ये कोर्ट केस था, डायरी नंबर हमने आपको उस वीडियो में भी बता दिया था कि triple four eight by two zero two two यानी कि 2022 का ये केस है, Ankit Yadav versus rail Bhavan, clearly आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए ये जो केस था ये फाइल कब किया गया था, 20 सात 2022 को, 20 जुलाई 2022 को ये केस फाइल हुआ था। और यहाँ पर ये केस नंबर आपका हो गया, जो कि मैंने आपको उस दिन वाले वीडियो में सारी चीज़ें बता दी थी। अब यहाँ देखिए केस का जो स्टेटस अब आ रहा है वो केस कर दिया गया है डिस्पोज्ड। डिस्पोज्ड करने का मतलब ये होता है कि केस को निपटा लिया गया है, केस का निपटारा कर दिया गया है, यानी कि आज जो यहाँ पर सुनवाई होनी थी उसमें यहाँ पर जज ने अपना निर्णय सुना दिया है और केस यहाँ पर हो चुका है डिस्पोज्ड। जो भी निर्णय यहाँ पर जज को देना था वो यहाँ पर जज ने दे डाला है। अब यहाँ पर दूसरा पॉइंट देखिएगा, डिस्पोजल नेचर। अब ये जो सुनवाई हुई है उसमें यहाँ पर क्या कर दिया गया है, खारिज कर दिया गया है, केस को पूरी तरह से डिसमिस कर दिया गया है। ये भी यहाँ पर क्लियरली आपको मेंशन किया हुआ है, देख लीजिए, अपनी आंखें खोल के देख लीजिएगा। और ये बिल्कुल ऑफिशियल डेटा है। डेट ऑफ डिस्पोजल भी देख लीजिए उनतीस सात दो हज़ार बाईस का। और यहाँ पर देख लीजिए पिटिशनर कौन कौन थे ये भी आपको पता होगा, अंकित यादव हो गए, विनोद कुमार शर्मा हो गए, विशाल राय हो गए, और भी यहाँ पर कैंडिडेट थे। और यहाँ पिटिशनर एड्रेस यहाँ दिया हुआ है। और यहाँ देखिए एडवोकेट कौन थे, जसविंदर कौर जी थे। रेस्पोंडेंट कौन था इसमें, तो रेल भवन और रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड था। अब यहाँ देखिए सारी चीज़ें आपकी हो गई। अब यहाँ देखिए सब्जेक्ट क्या था और यहाँ फाइनली यहाँ केस का स्टेटस आपको आ चुका है कि केस यहाँ पर डिस्पोज्ड हो गया है। अब यहाँ पर देखिए केस को पूरी तरह से खारिज कर दिया गया है, अब केस ये डिसमिस हो चुका है। अब यहाँ पर बात आती है कि अगर ये केस देखिए, अब यहाँ पर क्या लगता है कि यहाँ पर रेलवे इंतजार कर रहा था इस केस की सुनवाई का, तो अब हो सकता है कि आपका जो यहाँ पर रेलवे ग्रुप डी एग्जाम का जो शेड्यूल है वो आने वाले एक से दो दिन या तीन दिन के अंदर कंप्लीट तरीके से जारी हो जाएगा। या तो यहाँ पर पूरा आपका एग्जाम शेड्यूल आ जाएगा, या फिर आपका एग्जाम थोड़ा सा अगर डिले होना है, दो चार पाँच दस दिन अगर डिले होना है, तो उसके बारे में भी रेलवे आपको नोटिस के थ्रू एक से दो दिन या तीन से चार दिन के अंदर आपको कंप्लीटली बता देगा। तो बिल्कुल टेंशन मत लीजिए और अपनी तैयारी को अच्छे से करते रहिए। देखिए यहाँ पर डेट्स में थोड़ा सा वेरी हो सकता है, आगे पीछे डेट हो सकती है, लेकिन इतना ज़्यादा भी आगे नहीं जाएगा। तो इसीलिए जिस तरह से तैयारी कर रहे हैं उसी तरह से तैयारी करते रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।